हेलो बच्चों, मैं दीपिका Rajasthan सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ई कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 का विज्ञान विषय का अध्याय दो, अम्ल क्षारक और लवण। इस पाठ के पिछले भाग में हमने समझा था कि अम्ल और क्षारक क्या होते हैं, किस तरह से हम अलग-अलग सूचकों के द्वारा अम्ल और क्षारक की पहचान करते हैं। इसके अलावा हमने अम्ल और क्षारक के कुछ रासायनिक गुणधर्म भी देखे थे। इसमें हमने बात की थी कि अम्ल और क्षारक धातुओं के साथ में अभिक्रिया किस प्रकार से करते हैं। इसके अलावा जब धातु कार्बोनेट या धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल के साथ में अभिक्रिया करते हैं तो कौन सी गैस का निर्माण यहाँ पर होता है। अब इस भाग में हम अम्ल और क्षारक से संबंधित कुछ अन्य रासायनिक गुणधर्मों की बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर ले रहे हैं कि अम्ल और क्षारक परस्पर अभिक्रिया किस प्रकार से करते हैं, यानी कि जब हम अम्ल और क्षारक को आपस में मिलाते हैं तो कौन सी अभिक्रिया यहाँ पर होती है। तो इसे समझेंगे हम एक क्रियाकलाप के माध्यम से। क्या करना है हमें यहाँ पर, एक परख नली के अंदर हम क्या ले लेंगे, दो एम एल NaOH लेंगे। क्या ले रहे हैं, क्षारक ले रहे हैं, और इसके अंदर हम कुछ बूंदें डाल देंगे फिनोफ्थेलिन विलयन की। फिनोफ्थेलिन क्या है, एक प्रकार का सूचक है। तो ये क्षारक के साथ में गुलाबी रंग प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर विलयन का रंग कैसा हो जाएगा, गुलाबी हो जाएगा। अब क्या करेंगे हम, इस विलयन के अंदर हम एक एक बूंद करके तनु HCl अम्ल मिलाएंगे। अब क्षारक में हम क्या मिला रहे हैं, अम्ल मिला रहे हैं। तो हम देखेंगे कि धीरे धीरे जो विलयन का गुलाबी रंग है वो गायब हो जाता है, और जब विलयन रंगहीन हो जाएगा तो वापस से हम क्या करेंगे, पुनः हम इसमें NaOH की कुछ बूंदें डाल देंगे तो विलयन वापस कैसा हो जाएगा, गुलाबी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये अम्ल और क्षारक क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के प्रभाव को उदासीन कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए क्षारक के अंदर जब हमने फिनोफ्थेलिन डाला था तो विलयन कैसा हो गया था, गुलाबी हो गया था, और जब हमने इसमें अम्ल मिलाया तो विलयन कैसा हो गया, रंगहीन हो गया। पुनः जब हम इसमें क्षारक मिलाते हैं तो कैसा हो जाता है, ये गुलाबी हो जाता है। इस प्रकार ये अम्ल और क्षारक क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के प्रभाव को उदासीन कर रहे हैं। तो यही अभिक्रिया जो हो रही है क्या कहलाती है, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। किस तरह से अभिक्रिया होती है यहाँ पर कि जो NaOH है ये HCl के साथ में क्रिया करता है और किसका निर्माण करता है, लवण का, NaCl का और H2 का निर्माण यहाँ पर होता है। तो हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर कि जब ये अभिक्रिया हो रही है, जब क्षारक और अम्ल मिलते हैं तो किसका निर्माण करते हैं, लवण और जल का निर्माण करते हैं। तो अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप जो लवण और जल हमें प्राप्त हो रहे हैं, ये अभिक्रिया क्या कहलाती है, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। यहाँ पर अम्ल क्षारक के प्रभाव को उदासीन कर रहा है और क्षारक अम्ल के प्रभाव को उदासीन कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि अम्लों के साथ में धात्विक ऑक्साइड किस प्रकार से अभिक्रिया करते हैं, इसे भी समझेंगे हम एक क्रियाकलाप के माध्यम से। क्या करना है हमें यहाँ पर, एक बीकर में हम कॉपर ऑक्साइड लेंगे, अल्प मात्रा में हमें कॉपर ऑक्साइड लेना है और धीरे धीरे हम इसमें मिलाएँगे तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच अम्ल इसमें हम मिला देंगे। तो हम देखेंगे कि विलयन का जो रंग है वो कैसा हो जाता है, नील हरित हो जाता है और जो कॉपर ऑक्साइड हमने लिया था वो घुलने लगता है। तो विलयन का जो नीला हरा रंग हो रहा है किस कारण से हो रहा है? ये कॉपर क्लोराइड के बनने के कारण हो रहा है। तो यहाँ पर भी क्या अभिक्रिया हो रही है कि धातु का ऑक्साइड अम्ल के साथ में अभिक्रिया करके क्या बनाता है, लवण और जल बनाता है। यानी कि ये अभिक्रिया भी किस प्रकार की है, जिस तरह से हमने जब अम्ल और क्षारक को मिलाया था तो वहां पर भी क्या अभिक्रिया हुई थी, लवण और जल का निर्माण हुआ था। तो इसी प्रकार जब धात्विक ऑक्साइड अम्ल के साथ में अभिक्रिया कर रहे हैं तो यहाँ भी क्या बन रहा है, लवण और जल बन रहा है। तो हम कह सकते हैं कि जो धात्विक ऑक्साइड है ये कैसी प्रकृति के होते हैं, क्षारीय प्रकृति के होते हैं, क्षार के ऑक्साइड ये होते हैं। तभी क्या हो रहा है कि ये क्षार के ऑक्साइड अम्ल के साथ में अभिक्रिया कर रहे हैं और लवण और जल बनाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करते हैं कि जो क्षारक है ये जब अधात्विक ऑक्साइड के साथ में अभिक्रिया करते हैं तो क्या होता है। तो यहाँ पर हम देखें कि जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में अभिक्रिया करता है तो यहाँ पर भी क्या बनता है, लवण और जल बनता है। तो यह अभिक्रिया भी कैसी है, क्षारक और लवण अम्ल के बीच में जो अभिक्रिया हुई थी उसी के समान है, क्योंकि वहां पर भी क्या बना था, लवण और जल का निर्माण हुआ था। तो हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर कि जो अधात्विक ऑक्साइड होते हैं ये कैसे होते हैं, अम्लीय प्रकृति के होते हैं। और जब इन ऑक्साइड की हम क्षारक के साथ में अभिक्रिया कराते हैं तो यहाँ पर भी लवण और जल का निर्माण होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि जब अम्ल धातु के साथ में अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं, हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। ये बात हमने पिछले भाग में भी अच्छे से समझी थी कि जब भी हमने अम्ल की धातु के साथ में अभिक्रिया करवाई है तो कौन सी गैस बनती है, हाइड्रोजन गैस बनती है। अब ये हाइड्रोजन गैस उत्पन्न क्यों हो रही है, क्योंकि अम्लों के अंदर क्या है, हाइड्रोजन के यौगिक हैं, जो भी यौगिक उसके अंदर है उसमें हाइड्रोजन उपस्थित है। तो यहाँ पर हमारे दिमाग में एक प्रश्न आएगा कि क्या हाइड्रोजन युक्त सभी यौगिक अम्लीय होते हैं, यानी कि जिनके अंदर भी हाइड्रोजन उपस्थित है तो क्या वे सभी यौगिक अम्ल होते हैं। तो इसकी जांच करने के लिए हम एक क्रियाकलाप करेंगे। क्या करना है हमें यहाँ पर, हम अलग अलग विलयन लेंगे, जैसे कि ग्लूकोज लिया है, अल्कोहल लिया है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया है हमने और सल्फ्यूरिक अम्ल लिया है। अब क्या करना है हमें यहाँ पर, एक कॉर्क के अंदर हम दो कीले लगाएंगे और इस कॉर्क को हम एक बीकर के अंदर रख देंगे। चित्र में देखिए कुछ इस तरह से हम इन्हें रखेंगे। यहाँ पर हमने एक कॉर्क ली है, उसके अंदर हमने क्या कर दिया है, दो लोहे की कील लगा दी है और उसे हमने एक बीकर के अंदर रख दिया है। अब क्या करना है हमें, इन कीलों को हम छह वोल्ट की एक बैटरी से जोड़ देंगे। यहाँ पर हमने बैटरी लगा दी है। इसके साथ साथ इस परिपथ में हम एक बल्ब और स्विच भी लगा देंगे। अब क्या करना है हमें यहाँ पर कि इस बीकर के अंदर हम थोड़ा सा तनु HCl डालेंगे, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हम इसमें डालेंगे और फिर हमें क्या करना है, यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित करनी है। स्विच को हम ऑन कर देंगे और थोड़ी देर के लिए हम विद्युत धारा यहाँ पर प्रवाहित करेंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जब हमने HCl लिया है, यानी कि अम्ल यहाँ पर लिया है, तब तो क्या होगा, इस परिपथ के अंदर विद्युत धारा प्रवाहित होगी और ये बल्ब जल जाएगा। लेकिन जब हम इन परीक्षणों को ग्लूकोज और अल्कोहल के साथ में दोहराएँगे तो क्या होगा, बल्ब नहीं जलेगा, क्योंकि ये जो विलयन है ये विद्युत का चालन नहीं करते हैं और इसीलिए जो बल्ब है ये नहीं जलता है। अब आप सोच रहे होंगे कि जो ग्लूकोज और अल्कोहल है उनके अंदर भी हाइड्रोजन उपस्थित है, लेकिन फिर इनमें विद्युत धारा का चालन क्यों नहीं हो रहा है? तो बच्चों, जो अम्लीय विलयन थे उनमें तो बल्ब जल रहा था, तो यहाँ पर हमें पता चल रहा है कि इनमें तो विद्युत का प्रवाह हो रहा है, लेकिन ग्लूकोज और अल्कोहल में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं हो रहा है, बल्ब नहीं जल रहा है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि अम्लीय विलयन तो क्या करते हैं, अम्ल के अंदर क्या है, आयन है, हाइड्रोजन आयन है, तो इस कारण अम्ल क्या करेंगे, विद्युत धारा का प्रवाह करेंगे। अब किस तरह से अम्ल में से हाइड्रोजन आयन अलग होता है कि अम्लों के अंदर यदि हम देखें तो धन आयन कौन सा है, H plus है, और ऋण आयन जैसे कि HCl के अंदर तो कौन सा हो जाएगा, क्लोराइड आयन हो जाएगा, HNO3 में NO3 minus हो जाएगा, CH3COOH acetic अम्ल के अंदर कौन सा आयन है, ऋण आयन की यदि हम बात करें तो C H three C double O minus. इसी प्रकार H two S O four में भी क्या है, सल्फेट आयन होते हैं। तो इसीलिए अम्ल क्या कर रहे हैं, इनके अंदर मुक्त आयन होते हैं, इसलिए विद्युत धारा का प्रवाह यहाँ पर होता है। तो अम्ल विलयन के अंदर हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं, जबकि जो ग्लूकोज और अल्कोहल है ये हाइड्रोजन आयन उत्पन्न नहीं कर पाते हैं और इसीलिए क्या होता है, इनमें विद्युत धारा का चालन नहीं होता है। आगे हम बात कर रहे हैं कि जलीय विलयन में अम्ल और क्षारक किस प्रकार से अभिक्रिया करते हैं। इसको समझने के लिए भी क्या करेंगे, हम एक क्रियाकलाप करेंगे। यहाँ पर क्या करना है हमें, एक परख नली में हम एक ग्राम क्या ले लेंगे, ठोस NaCl ले लेंगे, साधारण नमक हमने ले लिया है और कुछ मात्रा में इसमें हम डाल देंगे सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल। तो यहाँ पर क्या होगा, गैस का निर्माण होगा। और फिर हमें क्या करना है, जो उत्सर्जित गैस है इसकी सूखे और नम लिटमस पत्र के द्वारा जांच करनी है। चित्र में देखिए, यहाँ पर हमने परख नली ली, इसके अंदर हमने क्या ले लिया है, सोडियम क्लोराइड ले लिया है और फिर हमने इसमें डाला है ड्रॉपर की सहायता से क्या डाल रहे हैं, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल डाल रहे हैं। तो यहाँ पर जो गैस उत्पन्न होती है उसमें हमने देखिए क्या कर दिया, यहाँ पर निकास नली लगा दी है और निकास नली के मुंह पर हमने क्या रख दिया है, एक, एक बार तो हम कौन सा लिटमस पत्र लेंगे, सूखा लेंगे और उसके बाद में नम लिटमस पत्र लेंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जब शुष्क HCl गैस उत्पन्न हुई है और लिटमस पत्र भी कैसा है हमारा, सूखा है, तो लिटमस पत्र के रंग में परिवर्तन नहीं होता है। यानी कि यहाँ पर ये जो गैस है ये नीले लिटमस पत्र को लाल नहीं करती है। क्यों नहीं करती है? क्योंकि जल क्या है यहाँ पर अनुपस्थित है। जो तो जल की उपस्थिति के अंदर जो HCl है उसमें से H प्लस आयन पृथक नहीं हो पाते हैं। तो इसीलिए क्या होगा, यहाँ पर लिटमस पत्र के रंग में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। जबकि जब हमने क्या लिया है, यहाँ पर नम लिटमस पत्र लिया है, यानी कि जल क्या है, उपस्थित है, तो क्या होगा, HCl में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न हो जाएंगे और ये हाइड्रोजन आयन क्या होते हैं, स्वतंत्र रूप में नहीं रह सकते हैं, तो ये क्या करेंगे, जल के अणुओं के साथ में चिपक कर रहते हैं। तो इसीलिए हाइड्रोजन आयन को हम हमेशा किसके द्वारा दर्शाते हैं, H plus aqueous यानी कि जलीय विलयन में दर्शाएंगे, या फिर हाइड्रोनियम आयन H3O plus से दर्शाते हैं। क्या करते हैं ये हाइड्रोजन आयन जल के साथ में जुड़कर रहते हैं और किसका निर्माण करते हैं, हाइड्रोनियम आयन H3O plus का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो अम्ल है ये क्या कर रहे हैं, H plus ion उत्पन्न करते हैं। तो अम्ल जल के अंदर या तो हाइड्रोनियम आयन उत्पन्न करेंगे या हाइड्रोजन H plus ion उत्पन्न करेंगे। देखते हैं किस तरह से HCl जब जल से अभिक्रिया करेगा तो किसका निर्माण होगा, यहाँ पर H3O plus और क्लोराइड आयन का निर्माण यहाँ पर होता है। जब हम क्षारक को जल में घोलते हैं तो क्या होगा, यहाँ पर NaOH, हमने क्या लिया है, सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षारक लिया है, इसकी जब जल से अभिक्रिया होती है तो क्या होगा, सोडियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन यहाँ पर उत्पन्न होते हैं। इसी प्रकार जब हमने क्या लिया है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड लिया है, तो ये भी क्या होगा, धन आयन और ऋण आयन में विभक्त हो जाएगा। तो धन आयन क्या बनेगा यहाँ पर, K plus और हाइड्रोक्साइड आयन का निर्माण होगा। आगे हमने लिया है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, तो ये भी क्या करेगा, Mg2 plus ion उत्पन्न करेगा और हाइड्रोक्साइड आयन यहाँ पर उत्पन्न होंगे। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि जब क्षारक जल के साथ में अभिक्रिया करते हैं तो यहाँ पर हाइड्रोजन आयन की बजाय कौन से आयन उत्पन्न होते हैं, हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न होते हैं। और इसीलिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न होंगे तो इसकी जो प्रकृति है वो कैसी है, क्षारकीय होती है। आगे हम पढ़ेंगे भी इसको कि जब हाइड्रोजन आयन की सांद्रता यहाँ पर बढ़ती है किसी भी विलयन के अंदर तो उस विलयन की प्रकृति कैसी हो जाती है, अम्लीय हो जाती है। जबकि जब OH माइनस आयन की सांद्रता बढ़ती है तो विलयन की प्रकृति कैसी हो जाती है, क्षारकीय हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम समझ रहे हैं कि सभी क्षारक क्या हैं, जल में घुलनशील नहीं होते हैं, और जो क्षारक जल में घुलनशील होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, हम क्षार कहते हैं। क्षारक की प्रकृति के बारे में भी हम जानते हैं कि कैसे होते हैं, ये स्पर्श करने पर साबुन की तरह चिकने होते हैं, स्वाद में कड़वे होते हैं और इनकी प्रकृति संक्षारक होती है। इन क्षारक को कभी भी छूना या चखना नहीं चाहिए क्योंकि ये क्या होते हैं, हानिकारक होते हैं। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। आगे हम समझ रहे हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया को। क्या होती है उदासीनीकरण अभिक्रिया? अभी हमने शुरुआत में भी बात की थी कि जब हम अम्ल और क्षारक को परस्पर मिला रहे हैं तो ये क्या करते हैं, एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं। यही अभिक्रिया क्या कहलाती है, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। तो अम्ल क्या करेंगे, H plus ion तथा क्षारक OH माइनस आयन उत्पन्न करते हैं और अम्ल और क्षारक को मिलाने पर कौन सी अभिक्रिया होती है, उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है। यहाँ पर किसका निर्माण होता है, लवण और जल का निर्माण होता है। तो हम लिख सकते हैं कि जब अम्ल और क्षारक को मिलाया जाता है तो क्या बनेंगे, लवण और जल बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने ये क्या लिया है, अम्ल लिया है और ये क्षारक लिया है। तो ये H plus और OH माइनस आयन जुड़कर क्या बना लेंगे, जल का निर्माण कर लेंगे और यहाँ पर लवण का निर्माण भी होता है। अब समझते हैं हम कि जब अम्ल और क्षारक के अंदर जल को मिलाया जाता है तो क्या होता है, इसे भी हमें क्रियाकलाप के माध्यम से समझेंगे। क्या करना है, हमें एक बीकर लेना है और इसके अंदर हमने ले लिया है 10 एम एल जल। अब हम इसमें मिलाएंगे अम्ल। कौन सा अम्ल मिला रहे हैं, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल। और जब हम इसको मिला रहे हैं तो हमें जल को लगातार हिलाते हुए भी रहना है। तो हम देखेंगे कि जब जल के अंदर अम्ल या क्षारक को मिलाया जाता है तो ये प्रक्रिया बहुत अधिक ऊष्माक्षेपी होती है, यानी कि इसके अंदर बहुत अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। इसी कारण बीकर का जो तापमान होता है वो बढ़ जाता है। और हमें यहाँ पर जब हम अम्ल और जल को मिला रहे हैं तो सावधानी भी रखनी है। क्यों रखनी है? क्योंकि अभिक्रिया कैसी है, ऊष्माक्षेपी है, तो हमें धीरे-धीरे इसको मिलाना है और जल को लगातार हिलाना है, वरना क्या होगा कि ये जो मिश्रण है ये आस्फलित होकर उस बीकर से बाहर आ सकता है और हम यहाँ पर जल भी सकते हैं। तो इसीलिए हमें उसे लगातार हिलाते रहना है। इसके अलावा क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न हो रही है और इसी के साथ साथ स्थानीय ताप कैसा हो जाता है, अधिक हो जाता है, तो जो भी कांच का बर्तन हम इस प्रयोग में उपयोग में ले रहे हैं वो टूट भी सकता है। तो इसीलिए हमें यहाँ पर थोड़ी सावधानी रखनी है। और इसीलिए जो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के कैन होते हैं या फिर जो सोडियम हाइड्रोक्साइड की बोतल होती है उस पर इस तरह का सावधानी के लिए एक चेतावनी चिन्ह भी बना होता है, क्योंकि क्या है, यदि हमारी त्वचा पर गिर गए तो हमारी त्वचा जल सकती है, इसलिए इनके उपयोग में हमें बहुत ही सावधानी रखनी है। अब हम समझ रहे हैं कि जब जल के अंदर हमने क्या किया है, अम्ल और क्षारक को मिलाया है, तो क्या करेंगे यहाँ पर, जो अम्ल और क्षारक है इनकी जो प्रबलता है उसमें कमी आ जाती है, क्योंकि प्रति इकाई आयतन के अंदर H plus ion या फिर OH माइनस आयन की सांद्रता में कमी आ जाती है। तो यही प्रक्रिया क्या कहलाती है, तनुकरण कहलाती है। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि जो सांद्र अम्ल या क्षारक है इनके अंदर हम जल मिला रहे हैं और उन्हें क्या कर रहे हैं, हम तनु कर रहे हैं। तो तनु करने से क्या होगा कि इनकी जो प्रबलता है वो कम हो जाएगी। जो सांद्र अम्ल या क्षारक है वो किसमें बदल जाएंगे, तनु अम्ल या क्षारक में बदल जाएंगे, क्योंकि प्रति इकाई आयतन के अंदर ये जो आयन है इनकी सांद्रता में कमी आ जाती है। तो यहाँ पर हमारा ये भाग कंप्लीट होता है। अब करेंगे हम इस भाग से संबंधित प्रश्न जो कि हमारी पाठ्य पुस्तिका में दिए गए हैं। तो पहला प्रश्न हमें यहाँ पर दिया गया है कि HCl और HNO3 आदि जलीय विलयन में अम्लीय अभिलक्षण क्यों प्रदर्शित करते हैं, जबकि अल्कोहल एवं ग्लूकोज जैसे यौगिकों के विलयनों में अम्लीयता के अभिलक्षण प्रदर्शित नहीं होते हैं। हमने क्रियाकलाप किया था तब हमने देखा था कि हाइड्रोजन आयन इसमें भी है और हाइड्रोजन ग्लूकोज और अल्कोहल के अंदर भी उपस्थित है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये अम्ल तो अम्लीय अभिलक्षण दिखाते हैं, लेकिन ग्लूकोज और अल्कोहल के अंदर अम्लीय अभिलक्षण प्रदर्शित नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं यहाँ पर?
क्योंकि ये जो अम्ल हैं ये क्या करते हैं, जलीय विलयन में विघटित होकर हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं और इन्हीं हाइड्रोजन आयन के कारण क्या होते हैं, ये अम्लीय अभिलक्षण प्रदर्शित करते हैं। जबकि जो अल्कोहल या फिर ग्लूकोज है ये विलयन के अंदर हाइड्रोजन आयन उत्पन्न नहीं कर पाते हैं और इसीलिए इनकी प्रकृति जो होती है वो अम्लीय नहीं होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है? तो यहाँ पर भी वही उत्तर आएगा कि अम्ल क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं, तो इसीलिए इनका जो जलीय विलयन होता है ये विद्युत का चालन करता है। क्या लिखेंगे हम कि जलीय विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह किसके द्वारा होता है, आयनों के द्वारा होता है। और अम्ल क्या करते हैं, जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं और इसीलिए इनका जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्र के रंग को क्यों नहीं बदलती है? हमने क्रियाकलाप किया था, वहां पर हमने देखा था कि जब शुष्क HCl gas उत्पन्न हुई थी, जब उसको हम उसके पास में हम क्या ले गए थे, सूखा लिटमस पत्र ले गए थे, तो उसके रंग में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ था। क्यों नहीं हुआ था? क्योंकि यहाँ पर गैस भी कैसी है, शुष्क है, और जो हमारा लिटमस पत्र है वो भी शुष्क है, तो जल की अनुपस्थिति के अंदर HCl से जो हाइड्रोजन आयन है वो नहीं उत्पन्न हो पाते हैं और इसीलिए उसकी प्रकृति जो है वो अम्लीय नहीं हो पाती है। क्या लिखेंगे इसमें हम कि अम्ल क्या करते हैं, जलीय विलयन के अंदर हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं और इसीलिए वो अम्लीयता का अभिलक्षण प्रदर्शित करते हैं। लेकिन जब हमने क्या लिया है, शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस ली है और शुष्क लिटमस पत्र लिया है, दोनों में ही क्या है, जल का अभाव है, इस कारण इसमें हाइड्रोजन आयन उत्पन्न नहीं हो पाते हैं और इसीलिए ये लिटमस पत्र के रंग को परिवर्तित नहीं कर पाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमें दिया है कि अम्ल को तनुकृत करते समय यह क्यों अनुशंसित करते हैं कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, न कि जल को अम्ल में। क्या करना है हमें, अम्ल को जल में मिलाना है, जल को अम्ल में नहीं मिलाना है, क्योंकि ये जो प्रक्रिया होती है ये बहुत अधिक ऊष्माक्षेपी होती है, तो इसमें बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, तो मिश्रण जो है वो आस्फलित होकर बाहर आ सकता है, हम जल भी सकते हैं, कोई दुर्घटना घट सकती है, या फिर जो कांच का पात्र हम उपयोग में ले रहे हैं वो टूट भी सकता है। तो इसीलिए हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। क्या लिखेंगे हम कि जल में अम्ल के घुलने की प्रक्रिया अत्यंत ऊष्माक्षेपी होती है। जब क्या कर रहे हैं हम, सांद्र अम्ल में जल मिला रहे हैं, तो इस उत्पन्न हुई ऊष्मा के कारण मिश्रण आस्फलित होकर बाहर आ सकता है, हम जल भी सकते हैं, या फिर अत्यधिक स्थानीय ताप के कारण जो हम उपयोग में कांच का पात्र ले रहे हैं वो टूट भी सकता है। इसलिए हमें क्या करना है, अम्ल को सदैव जल के अंदर मिलाना है, वो भी लगातार धीरे-धीरे उसे हिलाते हुए मिलाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया है, अम्ल के विलयन को तनुकृत करते समय हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता कैसे प्रभावित हो जाती है। तो हमने पढ़ा था, हम क्या कर रहे हैं, सांद्र अम्ल को तनु कर रहे हैं, तो जो हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता है ये प्रति इकाई आयतन में कम हो जाएगी, तो विलयन की जो अम्लीयता है वो भी घट जाती है। क्या लिखेंगे, अम्ल के विलयन को तनुकृत करते समय हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता कम होने लगती है, क्योंकि जैसे जैसे हम क्या कर रहे हैं उसमें जल की मात्रा बढ़ा रहे हैं तो प्रति इकाई आयतन में हाइड्रोनियम आयन की मात्रा कम होने लगती है और अम्ल की अम्लीयता पर भी क्या प्रभाव पड़ता है, अम्लीयता घटने लगती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हमें, जब सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन में आधिक्य क्षारक मिलाते हैं तो हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता कैसे प्रभावित हो रही है। अभी पिछले प्रश्न में हमने क्या किया था, अम्ल के अंदर हम जल मिला रहे थे तो हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता कम हो रही थी। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि जो क्षारक है इसके अंदर हम आधिक्य क्षारक मिला रहे हैं, तो हम समझ सकते हैं कि अब क्या होगा, यहाँ पर हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता बढ़ जाएगी। क्या लिखेंगे हम कि क्षारक में हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता अधिक होती है, इसलिए जब सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में हम और क्या कर देंगे, अधिक के क्षारक मिला देंगे तो हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता बढ़ जाएगी। प्रति इकाई आयतन के अंदर हाइड्रोक्साइड आयन की मात्रा जो है, सांद्रता जो है वो बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर हमारे ये प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जो भी बातें की है वो आपने अच्छे से समझी होगी और अपनी कॉपी में नोट भी कर ली होगी। तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में इस पार्ट के अगले भाग के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।